Hello everyone, so I welcome you again. और अभी आपको पता है कि हम जो है मिनिस्ट्रीज़ की जो स्कीम्स हैं उनको लॉजिकल तरीके से कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी सीरीज़ के अंदर आगे बढ़ते हुए आज हम Ministry of Coal को कंप्लीट करेंगे। देखिए, कई लोगों को ये सीरीज़ ना बड़ी अटपटी लग रही होगी कि अभी ये सीरीज़ का क्या फ़ायदा, अभी उनका अलग-अलग जगह से दिमाग चल रहा होगा, लेकिन मैं सिर्फ आपको हिंट देना चाहता हूँ और इसी के अंदर एक, एक नई वीडियो भी लेके आएंगे कि अभी ना कैंडिडेट्स एकदम चिल या फिर रिलैक्स्ड मोड में है कि भाई ट्वेंटी एट्थ ऑफ मई का है एग्ज़ाम, बहुत दूर है, अभी अभी हो जाएगा जो कुछ होना होगा, तब तक यूट्यूब देखते हैं, कुछ और कुछ चीज़ें करते हैं। और फिर ना उनके, उनको इतनी प्रॉब्लम हो जाती है कि यार स्कीम्स कैसे याद करें, स्कीम्स कैसे याद करें, फिर स्कीम के नोट्स के लिए देखेंगे कि टॉपर्स के नोट्स कैसे हैं, क्या है। और बिलीव मी, किसी भी टॉपर के नोट्स हैं ना इसलिए नहीं होते कि वो आपको दे सकें बाद में, सबके नोट टॉपर्स के नोट्स इसलिए होते हैं कि वो एग्जाम में जा सके। तो अगर किसी इंसान को ये ऑब्वियस स्कीम याद है तो वो इसको क्यों ही लिखेगा Ministry of Coals की स्कीम के अंदर। और अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं तो सिर्फ भाई ऐसे scheme one, scheme two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten ऐसे लिखता हूँ और उसके आगे एक ही लाइन के अंदर पूरी स्कीम खत्म, एक ही लाइन में स्कीम खत्म। और फिर इस पूरी लाइन के आगे जैसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है तो ministry of defence, ministry of agriculture है तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, इस तरीके से करता हूँ। सो अभी आपके पास समय है जिसके अंदर आप अपने लॉजिक्स को यूज़ कर सकते हैं और अपने दिमाग के ऊपर बर्डन को कम कर सकते हैं। खैर ये बात अभी आपकी समझ में नहीं आएगी, लेकिन एग्जाम से पहले मुझे पता है बहुत सारे लोग स्कीम्स को देखने की तरफ भागेंगे और फिर मतलब ठीक है जैसा है तो, लेकिन जो सिंसियर कैंडिडेट्स हैं they will know how the time is precious, ठीक है। लेकिन फिर अपनी इस सारी आकाशवाणी को एक तरफ रखते हुए हम अपने एग्जाम पर्सपेक्टिव के हिसाब से अपनी स्कीम्स को कवर करते हैं। ये स्कीम्स जो हैं banking aspirant, UPSC aspirant, CAPF assistant commandant, जितने जो भी एग्जाम्स हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट है। और इंपॉर्टेंट क्यों है, वो इंपॉर्टेंट को तो मारो गोली भाई, सभी बोलते हैं जो कोई भी जो चीज़ पढ़ाता है कि ये इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए है क्योंकि होलिस्टिक वे के अंदर कवर है। होलिस्टिक वे मतलब सारी चीज़ें इंक्लूडेड है भाई। सीजीएल वालों के लिए फैक्ट भी मिलेगा, SSC वालों के लिए फैक्ट भी मिलेगा, Banking वालों के लिए फैक्ट भी होगा, UPSC के लिए लॉजिक्स भी होंगे, एवरीथिंग इज़ देयर, ठीक है। और विजन आईएएस है कि भाई उससे बढ़िया और मतलब कौन ही होगा जो स्कीम्स को कंपाइल करके देता है, ठीक है। तो खैर ये हमारा सारा सिस्टम था। तो अभी फर्स्ट स्कीम की तरफ चलते हैं। हमारी फर्स्ट स्कीम है शक्ति, ठीक है। नाम से चलता वो माँ शक्ति दे है ना, वो बॉर्डर के अंदर जो सुन क्या नाम था, सुनील शेट्टी, हाँ, तो वो बंदा मतलब शक्ति शक्ति की डिमांड करता है, तो यहाँ पे वो शक्ति का शक्तिमान बना दिया इन्होंने। और ये शक्ति का मतलब क्या है, सिर्फ दो चीज़ें याद रखने, एक हार्नेसिंग और एक एलोकेटिंग, ठीक है। एक तो ये Ministry of Coal के अंदर है, इसे आप याद रखिएगा, बस इससे ऊपर और कुछ भी बात नहीं है, ठीक है। अगर वैसे भी लॉजिक के थ्रू पकड़ के देखें तो सोचो शक्ति, शक्ति आज के समय में सबसे ज़्यादा किसको बोलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से मिलती है, पावर प्लांट से। पावर प्लांट किसके ऊपर रन करते हैं, कोयले के ऊपर। So ministry of coal, right. तो ये आपका लॉजिक हो गया। अब ये क्या काम करता है, ये जो शक्ति की जो स्कीम है ये हार्नेस करवाती है और एलोकेशन करवाती है ऑफ कोयला, है ना। ये तो पता भाई कोल है तो कोयला आएगा ही, कोई बात नहीं। इन इंडिया ये तो हमें पता बाहर से क्या है, स्कीम फोर को भी गायब कर दो, एंड को भी गायब कर दो, तो harnessing and allocation, only these two things are important, ठीक। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं भाई। ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके, जैसा कि हमने देखा ये हार्नेस करती है और एलोकेट करती है रिसोर्सेज को, ठीक है। कौन से रिसोर्सेज को, कोयला के। चलो बहुत बढ़िया।
अब इसका मतलब क्या है? एलोकेशन, हार्नेसिंग, हार्नेसिंग माने निकालना, एलोकेशन मतलब बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ को देना, ठीक है। अब ये सारे चीज़ क्या है? ये लिंकिंग का काम है ना, सो लिंकिंग। और ये कौन से हैं? एंड कंज्यूमर, मतलब यहाँ पे तो they are the end consumers. तो linking the coals with their end consumers is the main objective. लेकिन क्या पूछा जाएगा? नहीं, नॉट इंपॉर्टेंट, बस आपको बताने के लिए है। हाँ, इंटेंडेड जो बेनिफिशियरीज हैं, मतलब इस स्कीम से किन किन लोगों को फ़ायदा होगा? भाई पावर कंपनीज को होगा। क्यों? क्योंकि उन्हें भाई जो है ना कोयला, मतलब एक फिक्स्ड कोयले की सप्लाई मिल पाएगी और वो एक फिक्स्ड लेवल के ऊपर जो है ना बिजली का, पता नहीं बिजली का साइन ऐसे ही होता है ना वो, हम्म, तो जो बिजली है वो बिजली वो अश्योर्ड तरीके से दे पाएंगे। कंज्यूमर्स को भी, मतलब अगर ज़्यादा बिजली अवेलेबल होगी, ज़्यादा लोग अवेलेबल होंगे, तो एक बेटर जो फिक्स्ड कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग होती है वो कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग के थ्रू उन्हें वो चीज़ें मिल पाएंगी, वो बिजली मिल पाएगी। देन इंडिजीनियस कोल सेक्टर, भाई इसको भी बेनिफिट होगा। क्यों? क्योंकि इनके आगे भाई इनको ये श्योर शॉट है कि इनका तो कोयला बिकेगा ही बिकेगा। अब जो चीज़ इंपॉर्टेंट याद रखने की बात है वो Banking सेक्टर। कोई भी Banking सेक्टर को याद नहीं रखेगा और अगर ये क्वेश्चन में आ गया तो मारे जाओगे, ठीक है। इसीलिए Banking सेक्टर को याद रखना, ये भी एक बेनिफिशियरी है। रीज़न क्या है? हमारे यहाँ पे बहुत सारे एनपीए है। एनपीए मतलब non performing assets. Non performing assets क्या होते हैं ये कभी आपको जो है इकोनॉमी की क्लास के अंदर बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए ये समझ लो कि भाई जो लोन दिया है वो वापस नहीं आ रहा, ठीक है, बैंक के द्वारा, तो उसे हम नॉन परफॉर्मिंग एसेट एक तरह से डिक्लेयर कर देते हैं। अब इस एनपीए का क्या फंडा है? देखो भाई, अगर एनपीए कब होता है? अगर कोई इंडस्ट्री अच्छे तरीके से काम नहीं करेगी तभी तो एनपीए होगा ना। अगर इंडस्ट्री में पैसा बन रहा है तो एनपीए नहीं हो सकता, ठीक। तो अगर इंडस्ट्री अच्छे से काम करेगी तो एनपीए कम होगा कि नहीं होगा? होगा कम। अब ये चीज़ क्या करती है? सारी चीज़ों को लिंक करती है, है ना, लिंक करती है सारी चीज़ों को, ठीक है, एंड कंज्यूमर्स तक। तो इंडस्ट्री को अच्छा बनाने की बात है, तो अगर इंडस्ट्री अच्छी बनेगी तो एनपीए कम होगा। ये ये बात ना हमारे दिमाग में इतने गंदे लॉजिक पैदा कर देती है कि एग्जाम हॉल में समझ में आता है कि सब कुछ इससे लिंक ही होगा, सब कुछ इससे लिंक ही होगा। भाई क्या करेंगे, ये तो एक्सपीरियंस के साथ चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी, वरना ये तो मारने वाले हैं, ठीक। इतने बेहुदा टाइप की स्कीम्स बना के और इतने इंटेंडेड बेनिफिशियरीज। खैर आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारी स्कीम है वो है कोल लिंकेज पॉलिसी। अब ये कोल लिंकेज पॉलिसी का क्या मतलब है? देखो कोल का मतलब कोल सबको पता है, लिंक मतलब लिंकेज और पॉलिसी मतलब पॉलिसी, ठीक है। अब कोल की किसके साथ पॉलिसी करेंगे? अब एक यार लॉजिक लगाओ, कुछ कुछ दिमाग में है ना, इसको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, लॉजिक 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 लगाते हैं, ठीक है। भाई कोल को लिंक करेंगे, ये रहा आपका कोल। अब अपने दिमाग में ये सोच के देखो कि भाई कोल को कहाँ देंगे? रेहड़ी पटरी वालों को बेचेंगे? नहीं। इनको किन को बेचेंगे? थर्मल पावर प्लांट को, है ना, पावर प्लांट्स को, थर्मल पावर प्लांट जो बिजली बनाते हैं। सिंपल है ना। देखो एक चीज़ों को पढ़ो, याद करो या समझो, है ना। कोल को सिंपल किसके पास बेचा जाएगा? थर्मल पावर प्लांट के पास। बहुत बढ़िया। अब ये ये इसके अंदर क्या होगा? ये लिंकेज होगी और पॉलिसी तो पॉलिसी होती है, ठीक है भाई। अब सोचो ये थर्मल पावर प्लांट्स है ना, किसी की गारंटी लेंगे ना, मतलब ऐसा तो नहीं है ना जैसे पर्सन ए है और पर्सन बी है, अगर पर्सन ए बोलता है कि भाई मैं तुझे इतने पैसे दूंगा उस दिन, तो पर्सन बी कोशिश करता है कि यहाँ पे कोई थर्ड पर्सन सी हो जिसकी मौजूदगी के अंदर ये जो है वो करे, अपना वादा करे। तो सेम चीज़ यहाँ पे अप्लाइड होती है, ठीक है। अगर भाई कोल जो है, कोल की कंपनी ने बोला है कि भाई हम कोल आपको देंगे, किसको, आपकी पावर कंपनी को, है ना, पावर कंपनी को बोला है कि हम आपको इतना कोल देंगे, तो उस कोल की जिम्मेवारी कौन लेता है, एश्योरेंस कौन प्रोवाइड करता है, एश्योरेंस प्रोवाइड करता है आपका कोल इंडिया लिमिटेड, बस, है ना। अब सोचो एश्योरेंस के अंदर भी या तो इसको याद करो या समझो, भाई कोल इंडिया लिमिटेड की जगह और कौन सी तोप तुर्रम चीज़ है जो आपके दिमाग में आ रही है कि भाई वो गारंटी प्रोवाइड करे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी को पकड़ेगी ना, government of year, ministry of corporate affair वगैरह वगैरह होंगे तो कंपनी की अलग बात है, लेकिन कोल है तो कोल इंडिया लिमिटेड ही होगा। सिंपल, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, अंडरस्टैंडिंग करो, आगे बढ़ो। नेक्स्ट देखते हैं कोल लिंकेज रेशनलाइजेशन। अब रेशनलाइजेशन का क्या मतलब है? अगर मैं आपको बोलूं कि स्कीम्स का रेशनलाइजेशन कर दिया, स्कीम्स का रेशनलाइजेशन कर दिया, तो आपके दिमाग में क्या आएगा? स्कीम्स का रेशनलाइजेशन कर दिया, आपके दिमाग में ये आएगा कि भाई कुछ स्कीम्स को काट छांट के छोटा कर दिया गया, कुछ स्कीम्स को उठा के मर्ज कर दिया गया, मतलब जो है ना कुछ ना कुछ कमी करी गई है या कुछ ना कुछ अच्छे तरीके से बैलेंस किया गया है, राइट। बहुत बढ़िया, बस इतनी ही बात ध्यान रखनी है, बाकी सारी चीज़ ओके है, ठीक। कैसे है देखो भाई, यहाँ तो हमने देखा कि थर्मल पावर प्लांट को बेच रहे थे, यहाँ पे क्या है रेशनलाइजेशन का मतलब कि सपोज एक ज्योग्राफिकल एरिया है ये वाला, है ना, यहाँ पे जो है कोल की माइन है, यहाँ पे एक कंपनी है, यहाँ पे एक पावर कंपनी है, यहाँ पे एक पावर कंपनी है। अब ये जो कोल की कंपनी के पास जिसका ऑप्शन है वो बोल रहा है कि भाई मैं तो इसी को दूंगा, मैं तो सारा का सारा कोयला इसी को दूंगा, भाड़ में जाओ तुम लोग। तो ये गलत है, है ना। रेशनलाइजेशन का क्या मतलब है कि भाई जो कोल की माइंस यहाँ पे हैं वो इन्हें प्रोवाइड करें, जो यहाँ पे हैं वो इन्हें प्रोवाइड करें, है ना। So this is a rationalisation की अच्छे तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया, बहुत बढ़िया। तो अब यहाँ पे कोल का भी डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे अच्छे तरीके से, कैसे, उन्हीं को दिए जाएंगे जो कि पावर प्लांट के ज़्यादा क्लोज हैं, तो उनको दिए जाएंगे, बहुत बढ़िया। किसको अलोकेट किए जाएंगे, स्टेट ओन्ड को, ठीक है। प्राइवेट लोगों के लिए अलग चीज़ है, लेकिन स्टेट ओन्ड के लिए मतलब जो है, मतलब अगर सरकारी जो कंपनियां हैं, सरकारी जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, उनके लिए कोल के लिंकेजेस अश्योर करी जाएगी कि भाई उनको वो अच्छी मात्रा में मिलता रहे, ठीक है। और थर्मल पावर प्लांट्स के अंदर तो बिजली अच्छे तरीके से बनती रहेगी, ये स्टेट ओन्ड इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, that's it, ठीक है। अब ये तो हमने देखा स्टेट का, प्राइवेट वाले बंदे कहाँ मरेंगे, हैं, वो कोई कुएं में जाके थोड़ी ना कूदेंगे या बांध के ऊपर से छलांग लगा देंगे। So bidding for coal linkage. अब क्या है, जैसे ये सिस्टम था ना, सेम सिस्टम ऐसा ही है, पर इसके अंदर क्या है, यहाँ पे प्राइवेट आ जाएगा बंदा कि प्राइवेटली इंडिपेंडेंट जो पावर प्लांट है ना, वो भी अब कोल लिंकेज के लिए बिड कर पाएंगे। बिड का मतलब होता है बोली लगाना कि भाई सपोज यहाँ तो सरकारी को मिल गया, अब मतलब यहाँ पे कोई जो है वो प्राइवेट पावर प्लांट है, ठीक है, और यहाँ पे कोल की माइन है, यहाँ पे मान लो एक और पावर प्लांट है, तो भाई बोली बोली लगवाएगा ये कि भाई आ जाओ भाई बोली लगाओ, और फिर उसके हिसाब से जो पास है और जिसने सही बोली लगाई है उसके हिसाब से यहाँ पे इसको कोयला जो है एलोकेट किया जाएगा, ठीक है। उनका बिड लगाया जाएगा और बिडिंग जो है बेसिस होगी on the source of coal, quantity, quality, closeness, ये वो करके ड्रामा सारा।
ठीक, देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, अरे क्या हो गया भैया, हम्म, delivery of point, amount of power, coal वगैरह सारा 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 वही है जो हमने देखा था लॉजिक के through. Then deciding criteria for coal use, coal use के लिए डिसाइडिंग क्राइटेरिया क्या है, प्लांट की एफिशिएंसी कैसी है, कोल ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट क्या है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के अंदर कितने रुपए आ रहे हैं उसके ऊपर, ये सारा बकवास है। ये अगर एग्जाम के अंदर आएगा तो वैसे भी ऑल ऑफ the above मार के आगे बढ़ लेना, ठीक है, इसके अंदर कुछ भी ऐसा है ही नहीं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो ये है, नोट करके, ठीक है, क्या है कि पहले जो है ना पावर परचेज एग्रीमेंट ज़रूरी हुआ करते थे। ये पावर परचेज एग्रीमेंट क्या है भाई, देखो यहाँ पे है आपकी कोल की कंपनी, <clears throat> यहाँ के हैं आपके पावर प्लांट, यहाँ पे है आपकी डिस्कॉम्स जो मतलब जो है चीज़ों को कंपनी को आगे मतलब बिजली को सप्लाई करते हैं, और यहाँ पे आपके आते हैं एंड कंज्यूमर्स, ठीक है, आपका लोकल घर। तो ऐसा होता था कि भाई शुरुआत में सबसे पहले इनिशियली फर्स्ट स्टेज की बता, बात बता दूँ, सबसे पहले ऐसा होता था कि कोल ने भाई पावर प्लांट को दिया और पावर प्लांट ना बिजली बना रहा है ना और कुछ कर रहा है, तो मतलब तबाही ख़त्म हो गई। <clears throat> अब ये क्यों नहीं कर रहा भाई, इसने सोचा कि मैं कोल को ले लेता हूँ, यहाँ पे दूसरी कंपनी है, अब ये कंपनी इसका सारा कोल मैंने ले लिया, मैं कुछ करूँगा ही नहीं क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन इस कंपनी को बर्बाद कर दूंगा, फिर मेरी मोनोपोली हो जाएगी और फिर मैं ही जो कुछ करूँगा वो करता रहूँगा। बहुत बढ़िया, अच्छा दिमाग लगाया। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी अपना दिमाग लगाया। वो क्या बोले कि भाई कोल की सप्लाई आपको तभी मिलेगी जब आप ये दिखाएंगे कि आपने जो है इससे यहाँ पे डिस्कॉम्स के अंदर बेच दी चीज़, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्रीमेंट बनेगा, आप ये एग्रीमेंट दिखाइए और उसके बेसिस के ऊपर आपको कोल का एलोकेशन किया जाएगा, ठीक है। तो ये प्री रिक्विजिट था, मतलब भाई पहले से ज़रूरी है, अगर कोल का लिंकेज आपको चाहिए तो ये आपका एग्रीमेंट जो है वो पहले से ज़रूरी है, पावर परचेज एग्रीमेंट, राइट, बहुत बढ़िया। लेकिन अब जो है अब इसको रिलैक्स कर दिया गया थोड़ा, ठीक, पी के सिन्हा कमेटी की अध्यक्षता के अंदर। अब इन्होंने क्या बोला कि भाई जो, जो पावर प्लांट है ना, जिन, जिनके पास ये नहीं है, ये एग्रीमेंट जो है वो नहीं है, लेकिन उन्हें पोटेंशियली लगता है या अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लगता है तो वे भी मतलब जो है बिड कर पाएंगे अपने उसके लिए, कोल लिंकेज के लिए। भाई ऐसा कितने ही लोग होंगे, सपोज जो मैंने पहली ट्रिक बताई थी कि भाई मैं तो कुछ बनाऊंगा नहीं, पावर, पावर प्लांट ने बोला मैं तो कुछ बनाऊंगा नहीं, लेकिन जो दूसरी कंपनी है इसको ठप बिठा दूंगा। अगर ऐसी दस कंपनीज होंगी ना मार्केट में, तो ऐसा हरकत करने वाली एक या दो कंपनियां मिलेंगी, बाकी ज़्यादातर अपनी मेहनत के दम पे चक्कर काम करने वाली मिलेंगी। तो इन आठ या सात कंपनीज़ को क्यों नुकसान पहुंचाया जाए, तो इस वजह से जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको रिलैक्स, इस नॉर्म को रिलैक्स कर दिया। I think आपकी दिमाग में ये बात घुस रही होगी। अभी मिसलेनियस इनिशिएटिव्स की तरफ बढ़ते हैं, बहुत आसान है, बहुत छोटे हैं और आज ही मैं आपकी जो Ministry of Coal है कंप्लीट हो जाएगी। उत्तम, उत्तम का मतलब आपको क्या दिखता है, क्वालिटी है ना, वो ऐसे हाथ करके इधर तीन वो उंगलियां है ना, वो मतलब बेस्ट का जो सिंबल बनाते हैं वो अंगूठे वाला नहीं, वो तीन उंगलियां जोड़ के, वो तीन उंगलियां नहीं, एक इंडेक्स फिंगर और एक थंब को जोड़ के और मतलब सर्कल बना के बाकी तीन फिंगर्स अप। तो ये क्या है उत्तम, मतलब वैसे ही आता है कि क्वालिटी बहुत बढ़िया। अब ये क्वालिटी किस चीज़ की है भाई, अब अगर हम किसी चीज़ की क्वालिटी को चेक करेंगे तो क्वालिटी तो चेक करनी पड़ेगी ना। अब चेक कैसे करेगी, बस ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको, थर्ड पार्टी, ठीक है। थर्ड पार्टी सैम्पलिंग होगी, जैसे कोई भी कोल की माइन है वहाँ पे कोई थर्ड पार्टी जाएगी, कोल को उठाएगी, कोल की सैम्पलिंग करेगी, सैम्पलिंग करने के बाद इस ऐप के ऊपर बताएगी कि कोल की क्वालिटी क्या है, ठीक है। और ये कैसा है, मैप बेस्ड व्यू भी प्रोवाइड करेगा, बस इतना सा है। और किसने डेवलप किया है ये, कोल इंडिया लिमिटेड, है ना। <laughs> इसके अलावा और होगा ही क्या भाई, ठीक। एन टी पी सी तो आके यहाँ पे कुछ तो तूफान करने वाला है नहीं। हम्म, तो यहाँ पे नेक्स्ट हमारी जो स्कीम है वो क्या है, कोल सी एम, देखो C M S M S, ये तो ऐसे तो आएगा नहीं, ऐसे ही लिखा हुआ आएगा एग्जाम हॉल में, ठीक है। C S, C M S, S M S, ये, ये देखो यार एस एम एस जैसा दिखाई दे रहा है। UPSC पागल नहीं, मतलब लोगों को बेफिजूल में दुखी नहीं देती, दुख देती है लेकिन अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे इसका नाम आएगा coal mine surveillance and management system, बहुत बढ़िया। इसी को देखो, कोल माइन की जो मतलब जो कोयले की खदान है उसका सर्विलेंस करेंगे और मैनेजमेंट करेंगे। सर्विलेंस क्यों करेंगे भाई, क्योंकि अनऑथराइज्ड मतलब बिना गवर्नमेंट की परमिशन के कोयले की खुदाई चल रही है, ठीक है। और ये क्या है, एक जी I S based, ठीक है, मतलब, उम, ऊपर से सैटेलाइट के थ्रू हम देखेंगे कि भाई कहाँ पे खुदाई चल रही है, कहाँ पे नहीं चल रही, और फिर उससे हम सारी चीज़ें देख के हम वहाँ पे रेट डालेंगे, जो भी करेंगे वो करेंगे। और यहाँ पे ये क्या है, मेटी ने मैप बनाया है, विलेज लेवल तक की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, मतलब गांव तक की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ऐसा नहीं है बस स्टेट स्टेट को देखेगा, बिल्कुल डीप में जाके देखेगा। अरे यार अब सोच के देखो ना, इस सैटेलाइट का फ़ायदा ही क्या जब हम गाँव तक नहीं पहुँच पा रहे तो। और क्योंकि अगर हम गांव तक पहुंच गए तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को भी याद रखना है आपको, ये ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में अभी तो आपको ऑब्वियस लग रहा होगा, लेकिन अगर एग्ज़ाम में आ गया coal mine surveillance and management system and it also promotes the concept of cooperative federalism, अब वहाँ पे फिल्टर शॉर्ट हो जाएंगे आपके, गारंटीड है। वहाँ पे आप लोग जैसे पहले देख के आओगे ना, यार कोऑपरेटिव फेडरलिज्म और कोयल माइन सर्वेलेंस का कोई लेना देना नहीं है, हटाओ इसको, एलिमिनेट करो। एलिमिनेट करके खुशी खुशी आ जाओगे कि हाँ हमने एलिमिनेशन ट्रिक यूज़ कर दी वहाँ, और वहाँ पे लग गई लंका, ठीक है। So this is a thing of the cooperative federalism. Next हम मूव करते हैं खान प्रहरी के बारे में, ठीक है। खान प्रहरी एक ऐप से ही पता चल रहा है, खान मतलब खदान, प्रहरी मतलब चौकीदार, है ना। तो इसके अंदर क्या है भाई, जो इलीगल कोल माइनिंग होती है, जैसे ये rat hole mining, rat hole mining क्या होती है, जैसे चूहा देखा, चूहा जैसे अपना बिल बनाता है उसी तरह ना, मतलब क्या है, गवर्नमेंट से टेंडर लेंगे, फलाना लेंगे, ढिमकाना लेंगे, तो लोग क्या करते हैं इलीगल तरीके से मतलब दस पंद्रह मजदूरों को लेके जाते हैं और अंदर ही खुद खदान में काम करना शुरू कर देते हैं, कोयला निकालते हैं, सस्ते दाम पे बेच देते हैं। तो ये है रैट होल माइनिंग। दो साल पहले ऐसा कुछ इंसिडेंट भी हुआ था मेघालय के अंदर, जहाँ पे ये जो है ना, ये जो माइन है ये कोलैप्स कर गई थी और फिर बहुत बड़ा नुकसान हुआ था वहाँ पे जान और माल का, और फिर उसके बाद गवर्नमेंट थोड़ी सी तेज हुई थी, ठीक है। जियो टैग्ड फोटोग्राफ, मतलब अगर आप कहीं रास्ते से चलते जा रहे हैं, आपने रैट होल माइनिंग देखी, आप इस खान प्रहरी ऐप को डाउनलोड करो, यहाँ पे फोटो का सेक्शन आएगा, फोटो पे क्लिक करो, यहाँ का फोटो लो और सेंड कर दो। ये फोटो जो है आपकी लोकेशन के साथ मैच होके सैटेलाइट पे जाएगी, गवर्नमेंट को पता चलेगा और गवर्नमेंट पकड़ के इनकी ऐसी कर देगी। सिंपल चीज़, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट सेल, ये बहुत कंफ्यूजिंग चीज़ है भाई, इसको बहुत अच्छे से याद रखना। मतलब कंफ्यूजिंग इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन मतलब बकवास है ये तो, लेकिन कंफ्यूजन का क्या है, जैसे ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट सेल आएगा ना, हम मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ठोक आएँगे वहाँ पे कि भाई सस्टेनेबल डेवलपमेंट सेल तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंदर आएगा, है ना, क्योंकि एसडीजी का काम करने की जिम्मेदारी उन्होंने, या नीति आयोग आ गया तो हम नीति, नीति आयोग के ऊपर लगा देंगे। लेकिन ये लॉजिक की ऐसी तैसी कर देता है। तो जो भी चीज़ लॉजिक की ऐसी तैसी करती है ना, उसको अपना सेपरेट लिख लो कि भाई ये हमें ध्यान देना है इसके ऊपर। वैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट सेल क्या करती है, कुछ नहीं करती, फालतू के ड्रामे करती है ये, ठीक है। जो कोल मिनिस्ट्री है वो उसके अंडर ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट सेल जो है वो बनाई गई है। उन्होंने क्या बोला है कि भाई कोल की जो माइनिंग है वो सस्टेनेबल होनी चाहिए, एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुँचे, लोगों को नुकसान ना पहुँचे, और एक फ्यूचरिस्टिक फ्रेमवर्क हम बनाएँगे। बस, मतलब फालतू के बोल बच्चन, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। बाकी ये याद रखना है Ministry of Coal के अंदर है। प्रकाश, प्रकाश क्या है भाई, प्रकाश का मतलब होता है उजाला, है ना, तो उजाले की तरह क्या है यहाँ पे, लेकिन उजाला लिंक नहीं है यहाँ से। पावर, रेल, कोयला अवेलेबिलिटी थ्रू सप्लाई हार्मनी, यहाँ पे आपको बात ये याद रखनी है, प्रकाश का मतलब है थ्रू द सप्लाई हार्मनी, ठीक है। ये एक तरह का पोर्टल है, सबसे पहले तो ये बात समझे, लेकिन इसके अंदर सप्लाई की हार्मनी होगी। तो हमने पहले क्या देखा था, लिंकेज, वही लिंकेज का ड्रामा यहाँ पे पे-, पेल रखा है इन्होंने। अब ये लिंकेज का ड्रामा क्या है, देखो, better coordination for coal supplies among all stakeholder, है ना, कि जितने भी स्टेक होल्डर हैं भाई, मिनिस्ट्री ऑफ पावर हो गई, ministry of coal, coal India, railway, power utilities, ये वो ये वो सारी दुनिया जहाँ की प्रॉब्लम्स को मिला के एक साथ कर दिया इन्होंने। बहुत दुख दुखदाई देती हैं यार ये, मतलब फैंसी सा वर्ड करके एक अलग से स्कीम निकाल डाली। ये पोर्टल डेवलप किया गया है एनटीपीसी के द्वारा, सो इसे ध्यान में रखने का, ये जो है किसके द्वारा डेवलप किया गया, एनटीपीसी के द्वारा। So this is important right here, वरना हर जगह पे सीआईएल था, कोल इंडिया लिमिटेड, लेकिन यहाँ पे क्या है एनटीपीसी, प्रकाश के ऊपर एनटीपीसी, बाकी हर जगह सीआईएल है। तो या तो आप सीआईएल हर जगह याद रखो, या सिर्फ आप प्रकाश को याद रखो कि भाई प्रकाश के ऊपर एनटीपीसी, बाकी हर जगह सीआईएल है। आने दो अब Ministry of Coal की कोई भी स्कीम को, कॉन्फिडेंस अलग लेवल के ऊपर होगा आपका, ठीक है। सो आगे फिर नई मिनिस्ट्री शुरू हो गई हमारी, that is the ministry of commerce and industry. और आज की स्कीम के लिए बस इतना ही। आपकी ये पूरी जो है Ministry of Coal की जो स्कीम है वो आपकी कंप्लीट हुई। I hope आपको लॉजिकल वे के अंदर समझने में कोई तकलीफ नहीं हो रही होगी और अच्छे तरीके से आप इसे समझ रहे होंगे। So this is all about today session guys, have a nice day.